नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Kumar1wayonline classes में। आज के सेशन में हम यूपी टीजीटी और पीजीटी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं, जिसमें हमारा विषय भारतीय चित्रकला। आज के सेशन में हम यूथ से टॉप थर्टी क्वेश्चंस करने वाले हैं, सो आपके लिए हमके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखें और जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो के अपडेट आप लोगों को मिलते रहे। आइए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ। ऑप्शन ए करा चौदह सौ पचास ईस्वी में, पंद्रह सौ पचास ईस्वी में, सी ऑप्शन करा पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी में और डी ऑप्शन करा चौदह सौ चालीस ईस्वी में। तो आपको बताना है प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार कब हुआ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट ए सही हो जाएगा। चौदह सौ पचास ईस्वी में प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फॉलिंग वॉरियर किसकी रचना है? ऑप्शन कह रहा है पाब्लो पिकासो की, हेनरी मूर की, सी ऑप्शन कह रहा है बारबरा मेपवर्थ की और डी कह रहा मेरिनो मरीनी की। तो आपको बताना फॉलिंग वॉरियर किसकी रचना है। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन बी के साथ, हेनरी मूर की है रचना है। संकोच चौधरी का माध्यम आपको बताना है कि संकोच चौधरी किस माध्यम में चित्रकारी करते हैं, कलाकारी दिखाते हैं, अपनी उसमें बनाते हैं। तो ये ऑप्शन करा इस्पात में, बी करा सीमेंट में, सी ऑप्शन करा संगमरमर में, डी ऑप्शन करा मृत्तिका में। तो उसका सही आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन सी के साथ, जो संकोच चौधरी हैं ये संगमरमर पर आकृतियाँ उकेरते हैं, उसको, उसको, उसको छेनी के माध्यम से, जो संगमरमर छेनी के माध्यम से पेंटिंग अपनी चित्र कलाकारी बनाते हैं, आकृतियाँ बनाते हैं। विदुर पंडित पेंटिंग अजंता की किस गुफा में है? ए करा गुफा नंबर उन्नीस में, बी करा गुफा नंबर सत्रह में, सी ऑप्शन करा गुफा नंबर फर्स्ट में, डी करा गुफा नंबर दो में। तो आपको बताना है विदुर पंडित जातक जो पेंटिंग है अजंता की किस गुफा में है। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन सेकंड डी के साथ, गुफा नंबर दो में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पीले रंग का संबंध किससे आपको बताना। ए ऑप्शन का हरिताल से, बी कह रहा है हिगुल से, सी कह रहा है शीशे के मूल कार्बेट से और डी कह रहा है लेपिस लाजुली से। तो आपको बताना है पीले रंग का संबंध किससे है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए के साथ, हरिताल से संबंध रखता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में के सी एस पनिक्कर ने चोल मंडल जो एक कलाकारों का गांव है उसकी स्थापना भारत के किस शहर में की है? ए ऑप्शन करा कलकत्ता शहर में, बी करा मद्रास में, सी करा नई दिल्ली में, डी करा लखनऊ में। तो इसका सही आंसर बताना है आपको क्या है। तो इसका सही आंसर जाएगा बी ऑप्शन के साथ, मद्रास शहर में कलाकारों का एक गांव नगर की स्थापना की जिसको चोल मंडल कहते हैं और जिसने उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में के सी एस पनिक्कर ने स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देश विभाजन के समय लाहौर से दिल्ली आने वाले कलाकार किस संस्था से जुड़े थे? ए करा बॉम्बे ग्रुप से, बी करा ऑप्शन है प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप से, सी करा दिल्ली शिल्प चक्र से, डी ऑप्शन करा प्रोग्रेसिव पेंटर एसोसिएशन से। तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा सातवें का? तो उसका आंसर सही जाएगा, जब देश का विभाजन हुआ था तब लाहौर से जो दिल्ली आने वाले कलाकार थे वे लोग दिल्ली शिल्प चक्र से संस्था से जुड़े थे। सी ऑप्शन आपको यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपको उस गुरु का नाम बताना है जिसकी पहली और आखिरी प्रदर्शनी उन्नीस में जो नई दिल्ली में रविंद्र भवन है उसमें प्रकाशित हुई थी, यानी प्रदर्शित की गई थी, प्रदर्शनी लगी थी। ए ऑप्शन का प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की प्रदर्शनी थी, क्या वो पेंटिंग थी? बी करा ग्रुप 1890, सी करा शिल्प चक्र की, डी ऑप्शन करा कलकत्ता ग्रुप की। तो आपको बताना है कि उन्नीस में पहली और अंतिम प्रदर्शनी किस ग्रुप की लगी थी रविंद्र भवन में जो नई दिल्ली में स्थित है। तो वो ग्रुप हो जाएगा ऑप्शन बी सही, ग्रुप 1890 की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 18वीं शताब्दी का कौन सा फ्रेंच चित्रकार स्टिल लाइफ का मास्टर था? ए ऑप्शन करा फेगनाल्ड, बी करा सर्दी, डी सी ऑप्शन करा गोया और डी कह रहा ऑप्शन है रोसेलवा। तो इसका सही आंसर आपको बताना है, जो स्टिल लाइफ की पेंटिंग होती है इसके जो मास्टर कौन थे? तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बूंदी शैली के चित्रों के विकास किन चित्रों से हुआ? एक राग रानी, राग रागनी, बी करा कृष्ण लीला, सी करा बारह मास, डी करा इनमें से कोई नहीं। तो दसवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राग रानी से बूंदी शैली चित्रों का विकास हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से अशब्द आपको बताना कौन सा मेल नहीं है इन चारों ऑप्शन में। एक है नागजी पटेल, बी करा संकोच चौधरी, सी करा महेंद्र पांडे और डी करा ज्योति भट्ट। तो इसका सही आंसर आपको बताना है क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर जाएगा ग्यारह का सही आंसर आएगा ज्योति भट्ट। ये फाइन आर्ट से संबंधित है, ये फाइन आर्ट बनाती हैं, जबकि नागजी पटेल, संकोच चौधरी और महेंद्र पांड्या ये लोग पत्थर पर पेंटिंग करते हैं, पत्थरों पर चित्रकारी करते हैं, उनको उकेर कर छेनी के माध्यम से चित्र बनाते हैं, आकृतियाँ बनाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से उस चित्रकार की पहचान की जिसने बंगाल शैली से विभिन्न भिन्न शैली में काम किया है। अवनींद्र टैगोर, बी कर गगनेंद्र नाथ टैगोर, सी आशित कुमार हालदार और डी ऑप्शन नंदलाल बोस। तो आपका इसका सही आंसर बताना है कि जो बंगाल शैली में भिन्न चित्र शैली का काम किया है वो कौन चित्रकार हैं। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन बी के साथ गगनेंद्र नाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ सैंतीस में ईसा के जीवन पर आधारित चित्र किसने बनाया? एक एम एफ हुसैन ने, बी का एन एस बेंद्रे ने, सी करा यामिनी राय ने, डी करा गगनेंद्र नाथ टैगोर ने। आपको बताना है उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में ईसा के जीवन पर आधारित चित्र किसने बनाया है, किस चित्रकार ने बनाया है?
तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन सी के साथ यामिनी राय ने। निम्नलिखित में से कौन, क्या कह रहा क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन अति यथार्थवादी कलाकार है? ए कह रहा है जे स्वामीनाथन, बी ऑप्शन कह रहा है विकास भट्टाचार्य, सी कह रहा है के एस कुलकर्णी और डी ऑप्शन कह रहा है एम एफ हुसैन। तो आपको बताना है अति यथार्थवादी कलाकार इन चारों ऑप्शन में कौन सा है। तो इसका सही आंसर जाएगा option number B, Vikas Bhattacharya के साथ चला जाएगा। निम्न में से समीक्षावादी कलाकार कौन है? एक रणवीर सिंह बिष्ट हैं, बी ऑप्शन कह रहा है कृष्ण खन्ना, सी ऑप्शन कह रहा रामचंद्र शुक्ल, डी कह रहा मदन लाल नागर। तो आपको बताना है समीक्षावादी कलाकार का नाम कौन है। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन सी के साथ Ramchandra Shukla. The tunnel of man किसकी आत्मकथा? एक रविंद्रनाथ टैगोर की, बी करे राजा रवि वर्मा की, सी करो अवनींद्रनाथ टैगोर की और डी ऑप्शन करें आर के लक्ष्मण की। आपको बताना है द टनल ऑफ मैन किसकी आत्मकथा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आर के लक्ष्मण की आत्मकथा है। भारतीय चिंतन के अनुसार कला का प्रमुख लक्ष्य क्या है? ए ऑप्शन का हृदय स्पर्शी आनंद प्रदान करना, बी का आंखों को सुंदर लगना, सी ऑप्शन का इंद्रियों को संतुष्ट करना और डी ऑप्शन का रहा जीवन की समस्याओं को प्रस्तुत करना। तो इसका सही आंसर आपको बताना क्या हो जाएगा। ये क्वेश्चन 2016 में आया था, 17 नंबर क्वेश्चन। तो आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन ए के साथ हृदय स्पर्शी आनंद प्रदान करना। मधुबनी अथवा मिथिला चित्रकारी भारत किस प्रांत से संबंधित? ए ऑप्शन बिहार से, बी करा मध्य प्रदेश से, सी करा उत्तर प्रदेश से, डी करा हरियाणा से। आपको बताना है मधुबनी अथवा मिथिला चित्रकारी भारत के किस राज्य से संबंधित है। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन ए के साथ बिहार, जहाँ पर एक मधुबनी ग्राम है वहाँ पर मधुबनी चित्रकारी की जाती है। मुगल सिंहासन पर जहांगीर के सत्तासीन होने के अवसर पर दरबार का दृश्य किस चित्रकार ने चित्रित किया था? यह आपको बताना है। करा मंसूर ने, बी करा दसवंत ने, सी ऑप्शन करा गोवर्धन ने और डी करा अबुल हसन ने। तो आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में कि जो मुगल सिंहासन पर जहांगीर के सत्तासीन होने के अवसर पर दरबार का दृश्य का चित्र किसने बनाया था। तो उसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन डी के साथ अबुल हसन ने बनाया था। कपड़े पर चित्रकारी का मुख्य स्थल है। ए करा जोधपुर, बी करा जयपुर, सी करा उदयपुर, डी करा कोटा। तो आपको बताना है कपड़े पर चित्रकारी का प्रमुख केंद्र कौन सा है। तो इसका सही आएगा उदयपुर, जो मेवाड़ शैली के लिए प्रसिद्ध है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बसावन किस मुगल बादशाह का दरबारी चित्रकार था? ए करा हुमायूं, बी करा अकबर, सी करा जहांगीर, डी करा शाहजहां। तो आपको बताना है कि वसावन किस मुगल बादशाह का दरबारी चित्रकार था। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन बी, अकबर का चित्रकार था। इनमें से कौन सा शब्द बताना है? ए कह रहा विनोद बिहारी मुखर्जी, समेंद्र नाथ गुप्त, सी कह रहा शैलेंद्र नाथ डे और डी कह रहा नरेंद्र सॉरी नारायण श्रीधर बेंद्रे। तो आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में कौन सा एक भिन्न है। तो इसका सही आंसर जाएगा डी ऑप्शन के साथ, नारायण श्रीधर बेंद्रे। ब्लेंडर सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है एक एनिमेटेड फिल्म के लिए, डी करा थ्री डी प्रिंटिंग के लिए, सी करा वीडियो गेम्स के लिए और डी ऑप्शन करा उपरोक्त सभी के लिए। तो आपको बताना है ब्लेंडर सॉफ्टवेयर जो है वो किस चीज़ के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन डी के साथ, सभी के लिए, ऑल ऑफ these. Nandlal Basu का जन्म सन अठारह सौ बयासी ईस्वी में कहाँ पर हुआ था? एक मुंगेर बिहार में, बी ऑप्शन करा बंगाल में, सी करा गुजरात में, डी करा मध्य प्रदेश में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो जो नंदलाल बसु जो अठारह सौ बयासी में जन्म हुआ था वो मुंगेर यानी बिहार से संबंध रखते हैं। इनका जन्म मुंगेर जिले में अठारह सौ बयासी में हुआ था। निम्नलिखित में से एक जोड़ा सही सुमेलित नहीं है, आपको बताना कौन सा नहीं। ए ऑप्शन कह रहा ऑफसेट प्रिंटिंग प्लेनोग्राफिक्स, बी करा इन ग्रेवर प्रिंटिंग इटेलियो और सी ऑप्शन का सिल्क स्क्रीन स्कीवीजी और डी ऑप्शन का रोटरी प्रिंटिंग वुड कट। तो आपको बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो डी ऑप्शन आपका जो सही हो जाएगा, रोटरी प्रिंटिंग है, ये वुड कट से संबंधित नहीं रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुआश या बॉडी कलर होता है ए पारदर्शी, बी का ऑप्शन अपारदर्शी, सी कह रहा आप अर्धपारदर्शी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आपको बताना क्या हो जाएगा? तो इसका सही हो जाएगा ये बॉडी कलर जो होता है अपारदर्शी होता है। भारत में स्थापित प्रथम आर्ट समूह कौन सा है? ए ऑप्शन का कलकत्ता समूह, बी करा प्रगतिवादी कलाकार समूह, सी ऑप्शन का दिल्ली शिल्प चक्र और डी ऑप्शन का समूह अठारह सौ नब्बे। तो इसका सही आंसर आपको बताना क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर जाएगा कलकत्ता समूह, जो भारत में प्रथम आर्ट समूह स्थापित हुआ था वो कलकत्ता समूह में हुआ था। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एचिंग प्रिंटिंग प्रिंट कलाकार हैं। एक रेनब्रा है, बी का बी ऑप्शन कह रहा गोया है, सी कह रहा जेम्स एंसर है और डी ऑप्शन का उपरोक्त सभी। तो आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में एचिंग प्रिंटिंग कौन करते हैं। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन डी के साथ, ये तीनों ही करते हैं। एचिंग प्रिंटिंग क्या होती है? किसी चीज़ को उकेरना यानी कि उस पर उत्कीर्ण करना, ये एचिंग प्रिंटिंग कहलाती है। ग्राफिक से संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राम किंकर बैज की मूर्ति कला कौन से आदिवासी से प्रभावित है? ए करा संताल, बी करा भील जाति, सी करा गोंड, डी करा नागा। तो इसका सही आंसर आपको बताइए क्या हो जाएगा। जो राम किंकर बैज की मूर्ति है वो संताल आदिवासी आदिवासी से प्रभावित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मस्जिद वास्तुकला के संबंध में रिवाक शब्द किसका घोतक है? एक ए ऑप्शन करा कोलोनेड, बी करा मंच, सी करा प्रवेश द्वार और डी करा बजू हौज एवोल्यूशन टैंक। तो इसका सही आंसर आपको बताना क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर जाएगा ऑप्शन ए के साथ, कोलोनेड। प्राणनाथ मांगो ने किस कलाकार समूह की स्थापना की थी? आपको बताना। प्रगतिशील कलाकार समूह की, चोलमंडल आर्टिस्ट विलेज की, दिल और सी ऑप्शन है दिल्ली शिल्प चक्र की और डी ऑप्शन है बड़ौदा स्कूल ऑफ आर्ट। तो आपको इसका जो आंसर है कमेंट बॉक्स में बताना है क्या हो जाएगा। प्राणनाथ मांगो ने किस कलाकार समूह की स्थापना की थी? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना। ये थे तीस टॉप भारतीय चित्रकला से पूछे गए प्रश्नों की सीरीज। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपको TGT PGT art के नोट्स चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और इसके आगे की वीडियो और जो पीछे की हमने प्रैक्टिस कराई है इसके भी वीडियो हमारे प्लेलिस्ट में पड़े हुए उसको ज़रूर देखें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।